Hello friends, welcome to my youtube channel, thing technically रहा, आज किस video हम डिसकस करेंगे, कि हम by using filters, अपने data को manage कैसे कर सकते हैं, उसमें filling कैसे कर सकते हैं, particular entries की अपनी need के according और particular subject according, तो उसके लिए चलिए देखते हैं, सारी process हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम filters use करेंगे, तो यहां पर desktop है, मैंने particular excel files रखी हैं, तो मैं सबसे पहले यह HYEA मेरे पास एक particular file है, उसको मैं यहां open कर रहा हूँ, तो यहां पर देखिए, different मेरे यहां पर data display कर रहा है, जिसमें यहां पर देखते हैं, यह देखिए, यहां half year लिए है, यहां admission number है, student के, यहां roll number है, यहां candidate का name है, और यहां class है, और यहां उसके different subject है, subject marks and practical, अब देखिए, जब मुठी यह marks fill करने होगे, इन particular students के, तो उसके लिए देखिए, सबसे पहले मुझे यह particular seven list available चाहिए, at a time, जिसके मुझे marks fill करने है, English के fill करूँगा, फिर दूसी list में देखूँगा, हिंदी के, तीसरी में, चौती में, तैंस on, तो उसके लिए का काफी ही जदा complex method है, यह हर एक list को देखेंगे, कि वार ऐसा होता है, कि आपका कोई marks गलत वेरा भी हो जाता है, कि वार list mix up हो जाती है, so many problem phase कर सकते हैं, आप अपनी उसके according, need के according, जो आप filling करते हैं, तो यह process को और भी easy करने के लिए, हम use करेंगे filters का, जो filter activate करने के लिए, filter में आप data sort कर सकते हैं, subject wise, class wise, role number wise, then student wise, फिलाल आप सिरफ अगर beginner हैं, तम आपको यही prefer करूँगा, कि सिरफ आप subject wise ही data filter करें, otherwise data filter से जादा लगाएंगे, तो data mix up हो जाएगा, और आप confuse हो जाएगे, तो यहाँ पर जैसे मुझे सबसे पहले English के marks फिल करने हैं, सबसे पहले यहाँ से सभी को unselect कीजिए, English को select कर लीजिए, then okay, तो यहाँ पर देखें, सिरफ English के ही marks यहाँ पर display हो रहे हैं, subject शोरा English, और यहाँ पर देखें, आप English के सारे marks फिल कर देंगे, then after that English के बाद next आ टिक कर दीजिए, okay, यहाँ पर हिंदी, अगर आप दो subject को choose करना चाहते हैं, दो स्वेक भी choose कर सकते हैं, अपनी नीट के recording, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह देखें, एक ही student के दोनों show कर रहे हैं, और last में, जब आप यह सारी process कर लो, यहाँ से select all करके, यहाँ से okay कर देंगे, क्यों, because, जब हम इस file को upload करेंगे backend में, तो अगर आपका यहाँ कोई particular single marks field है, तो वहाँ server में single particular swag का marks ही field up होगा, तो यहाँ से आप filters का use करके, आप यह process का use करके, अपने marks हो fill कर सकते हैं, and one more thing, यहाँ पर आपका filter लगए, आपको यह नहीं पता कि filter कहां ल आप सिरफ सुज़के marks fill करेंगे, और one more thing, यह याद रखिए, अगर आपके half yearly है, तो वो होगे 80 marks में से, और आपके subject management, multiple assessment, portfolio, या unit test है, वो आपके होंगे 5 में, यह classes हमारी 9th और 10th के लिए हैं, और यहाँ practicals में आप कोई marks fill नहीं करेंगे, इसको ऐसे ही रहने देंगे, औ और यहाँ पर आप कुछ नहीं लिखेंगे, यहाँ as it is 0 का 0 रहने देंगे, so friends, काफी जादा easy method है, data को fill करने के लिए, because अगर आप यहाँ this way से सारा data add करेंगे, यहाँ जैसे display कर रहा है, काफी complex है, और आपके पास 7 की 7 list होनी चाहिए, और काफी जादा lengthy method है, लेकिन यह तो मैंने आपको method बताया by using filters, आप particular उसी swag को choose करेंगे, जिस आपने swag के marks fill करने है, और इससे आपको देखे clarity भी हो रही है, कि यहाँ सिरफ English ही आ रहा है, English को fill करके आप next list choose करेंगे, son, Hindi की, तो आप Hindi कैसे fill करेंगे, काफी जादा easy process है, अगर आपके पास larger quantity में data available है, so friends, यह process करके देखिए, if you face any problem comment box में comment कीजिए, और हमारे चनल को like, subscribe और अपने फ्रेंक्स चार शेयर करिए, so that वो भी in methods का tips and tricks का use करके अपने work को easy कर सके, so thank you friends for watching our video,